नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। उत्तर प्रदेश की खबरों की ओर शुरुआत करेंगे। शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी और अहम खबर के साथ जो कि लखनऊ से सामने आई है। यहां आपको बता दें कि 6 मई को अयोध्या दौरे पर जाएंगे सीएम योगी आदित्यनाथ। प्रभारी मंत्री ए के शर्मा भी उनके साथ रहेंगे मौजूद। सीएम के साथ साथ विकास को लेकर अफसरों के साथ सीएम समीक्षा बैठक करेंगे, जहां 19,000 करोड़ की परियोजनाओं की समीक्षा की जाएगी। आपको बता दें इस दौरान श्री रामलला हनुमानगढ़ी के भी दर्शन पूजन करेंगे योगी आदित्यनाथ और श्री राम नवमी मेले की तैयारी के लिए दिशा निर्देश दिए जाएंगे। बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रहे हैं, जहां पर 6 मई को सीएम योगी आदित्यनाथ दौरे पर रहेंगे और जहां पर तमाम अधिकारियों के साथ मिलकर समीक्षा बैठक की जाएगी। इस दौरान श्री रामलला और हनुमानगढ़ी में जाकर दर्शन पूजन भी करेंगे योगी आदित्यनाथ, जहां श्री राम नवमी मेले की तैयारियों पर दिशा निर्देश भी दिए जाएंगे। तो वहीं जगतगुरु परमहंस को पुलिस अभिरक्षा में अयोध्या रवाना कर दिया गया है। दरअसल ताजमहल में प्रवेश और पूजा करने के लिए पहुंचे jagadguru paramhans acharya को पुलिस ने रास्ते में ही रोक लिया था। तो वहीं jagadguru paramhans acharya को बुधवार को पुलिस अभिरक्षा में अयोध्या रवाना कर दिया गया है। दरअसल इसके बाद ही जगतगुरु ने पुलिस पर उनका फोन छीनने और अभद्रता का भी आरोप लगाया। मंगलवार को ताजमहल देखने पहुंचे jagadguru paramhans acharya को पुलिस ने हिरासत में लेकर कीठम गेस्ट हाउस में नजरबंद कर दिया था। तो वहीं अरेस्ट किए जाने के बाद jagadguru paramhans acharya ने कहा कि जब तक वो भगवा वस्त्र पहनकर ताजमहल नहीं देख लेते तब तक उनका अनशन जारी रहेगा। अयोध्या पहुंचकर वो आगे की रणनीति तैयार करेंगे और इसके बाद जो भी निर्णय लेंगे उससे अवगत कराया जाएगा। तो वहीं आगरा में दो पक्षों के बीच मारपीट का मामला सामने आया, जहां एक तरफ एक फौजी युवक को दो दर्जन भर हमलावरों ने लाठी डंडों और सरियों से पीटकर अधमरा कर दिया, तो वहीं दूसरे पक्ष ने लड़की के साथ छेड़छाड़ की तहरीर दी। इसी बीच मारपीट की ये पूरी घटना कैमरे में कैद हो गई। आगरा के थाना अछनेरा क्षेत्र के कस्बा किरावली का यह पूरा मामला बताया जा रहा है। साथ ही पुलिस ने इस मामले को संज्ञान में लेकर अब जांच भी शुरू कर दी है। तो ये आगरा पुलिस की सफलता इलाके में चर्चा का विषय बनी हुई है, जिसके चलते आगरा पुलिस ने अपहरण कांड का खुलासा करते हुए एक युवक को सकुशल बरामद किया है। आपको बता दें कि अपहरणकर्ताओं ने युवक के परिवार से 15 लाख रुपए की फिरौती मांगी थी, पर पुलिस ने 12 घंटे में ही पूरी घटना का खुलासा कर दिया और दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। इस दौरान पुलिस ने आरोपी के कब्जे से एक तमंचा और दो जिंदा कारतूस समेत मोटरसाइकिल और 5 लाख रुपए बरामद किए। जांच में यह भी सामने आया कि पीड़ित और किडनैपर के बीच पैसों के लेन देन का मामला था। गौरतलब है कि राजस्थान धौलपुर के बॉर्डर से पुलिस ने इस युवक को बरामद किया है।
दस ग्यारह बजे इसका किडनैप हो जाता है। रात रात में ही तीन से चार के बीच में इसके भाई के पास फ़ोन आता है। फ़ोन पे रैंसम की डिमांड की जाती है, पंद्रह लाख की डिमांड की जाती है और बताया जाता है कि अगर ये पंद्रह लाख नहीं दिए तो इसके भाई को नुकसान किया जाएगा। इसके भाई ने तुरंत पुलिस को सूचना दी। पुलिस पुलिस उन्होंने एक तहरीर भी दी, तहरीर पर मुकदमा पंजीकृत हो गया। जिस फ़ोन से अभियुक्तों ने फ़ोन फ़ोन करके भाई से रैंसम मांगा था और धमकी दी थी, उस फ़ोन को फिर ट्रेस किया गया, सर्विलांस की मदद ली गई। दो तीन नए नंबर भी उसमें आए। उस नंबरों के माध्यम से जो अभियुक्त हैं इनको राजस्थान बॉर्डर जो कि पार्वती नदी के पास में है, वहाँ से अभियुक्तों को पकड़ा गया। इन अभियुक्तों की निशानदेही पे जो अपहृत है रोहित, इसको इसकी सकुशल बरामदगी।
और बहराइच में चित्तौरा में 36 करोड़ की लागत से बनाए जा रहे निर्माणाधीन महाराज सुहेल देव स्मारक स्थल का कैबिनेट मंत्री अनिल राजभर ने औचक निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान कैबिनेट मंत्री ने कयादाई और संस्थाओं को कार्य में गति लाने के निर्देश दिए हैं। आपको बता दें कि इस दौरान 36 करोड़ की लागत से चितौरा के महाराज सुहेल देव का स्मारक स्थल बनाया जा रहा है, जिसका शिलान्यास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने किया था।
भी ठीक है, हमारा जिला प्रशासन, डीएम साहब भी देखिए उपस्थित हैं, सब लोगों ने मिलकर, और मैं समझता हूं कि चुनाव के भी समय काम कहीं से बाधित नहीं हुआ है, निरंतर चलता रहा है, उसका परिणाम हम लोगों के सामने है। अच्छी प्रगति है और समय अवधि के अंदर ही हम लोग इसको पूरा करेंगे। एक बार फिर राष्ट्रवीर महाराजा सुहेलदेव को श्रद्धांजलि अर्पित करने का जैसा वादा प्रधानमंत्री जी ने किया है, वो खुद मौके पर आएंगे। उस समय तो जब शिलान्यास का अवसर था तो कोविड था, थोड़ी परेशानी थी, वर्चुअल उन्होंने शिलान्यास किया था, लेकिन इस बार जब ये स्मारक अपना असली स्वरूप लेगा, ये जब।
और इसी बीच फतेहपुर में तेज रफ्तार का कहर सामने आया है। आपको बता दें कि यहाँ एक वैन और बाइक की भीषण टक्कर हो गई और इस टक्कर लगने से चार लोग गंभीर रूप से घायल बताए जा रहे हैं। मौके पर पहुंची पुलिस ने घायलों को अस्पताल भिजवाया और आपको बता दें कि यह मामला जहानाबाद हाईवे के फुटहा पुल के पास का बताया जा रहा है। तो मैं लखीमपुर खीरी की ओर रुख करेंगे, जहां तहसील निघासन की पुलिस चौकी पड़ुआ में एसडीएम श्रद्धा सिंह, सीओएस के जायसवाल, इंस्पेक्टर चंद्रभान यादव ने मिलकर एक हिस्ट्री शीटर प्रधान हनीफ की दुकानों पर बुलडोजर चलवा दिया है। जांच में सामने आया है कि करीब एक करोड़ की दुकानों को तोड़कर अतिक्रमण हटाया गया। साथ ही एसडीएम ने बताया है कि उन्होंने गलत तरीके से खलिहान की जमीन पर दुकानें बनवाकर अवैध कब्जा किया था।
तो वहीं लखीमपुर खीरी के गाँव कंधई पर एक विवाहिता की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत का मामला सामने आया है। तो वहीं इस घटना की सूचना पाकर पहुँची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए जिला अस्पताल भिजवाया और इस दौरान मृतका की माता शकुंतला ने बताया है कि उन्होंने अपनी बेटी की 24 साल की उम्र में ही शादी कर दी थी। शादी को चार साल ही हुए थे कि इसमें उन्होंने तीन लाख रुपए नकदी और अन्य दान दहेज दिया। इसके बावजूद भी पति और ससुरालजनों की तरफ से अधिक दहेज की मांग की जा रही थी। दहेज की मांग पूरी न होने पर शराब के नशे में युवक पत्नी के साथ मारपीट करता था और प्रताड़ित किया जाता था। इसी के चलते आखिरकार ससुराल पक्ष ने युवती की हत्या कर दी है। तो वहीं पुलिस का कहना है कि पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आने के बाद ही मौत का कारण स्पष्ट हो सकेगा। फिलहाल पुलिस इस घटना की जांच पड़ताल कर रही है।
पूरी घटना है इसने जैसे साल भर हो चुको ही लड़की हमारी।
हम्म।
हम आए कल विदा कराने दान इसने हमने कही चार दिन के लिए भेज दे लौड़िया हमारे कुताई गई थी लड़त रहा।
हम्म।
इसने वहाँ से गरोमान पकड़ो घर पे खींच लाओ। हमेशा कहती है ना हट जाना तो मार दी ज़िंदा।
हाँ।
आगे हम चले गए आधी रात में ने, ने किया पता ना क्या करा हमारी लड़की संग।
हम्म। आपको क्या लग रहा है कैसे मारी गई है?
आपको हमें हमें जो लग रही है चूड़ी उड़ी भी फूटी पनी आँगन में उसमें कमरे में।
जी। हाँ। हम्म।
इसमें फांसी लगाई है।
और अब रुख करेंगे मथुरा का, जहाँ Petersen energy plant plastic based fuel के प्लांट में करीब साढ़े बारह बजे अफरा तफरी मच गई। उस वक्त प्लांट में विस्फोट से आग लग गई और इस घटना में छह मजदूर घायल हो चुके हैं। आपको बता दें कि इन मजदूरों को उपचार के लिए न्यू सिटी हॉस्पिटल मथुरा में भर्ती कराया गया, जिसकी जानकारी नगर निगम मथुरा के अधिकारियों और क्षेत्रीय पुलिस को दी गई है। मौके पर पहुंचकर पुलिस ने प्लांट का मुआयना किया और नगर निगम के zonal sector officer Surendra Yadav ने बताया है कि पीटरसन एनर्जी प्लांट में प्लास्टिक वेस्ट फ्यूल बनाने का काम होता है, जहां पर कार्बन को निकालते वक्त ये घटना हुई और इस प्लांट का नगर निगम से किसी भी प्रकार का कोई संबंध नहीं है। फिलहाल घायलों को उपचार के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है।
पीटरसन एनर्जी प्लांट है, इसमें प्लास्टिक से फ्यूल बनता है, जिसमें एक सिस्टम में इसके में कार्बन उत्सर्जित होता है, जो कार्बन को फिर निकालना पड़ता है तेल ऑयल की वजह से। तो उस कार्बन को खाली करते समय छः मजदूर घायल हुए, उसमें विस्फोट हो गया। अटेंडम विस्फोट हुआ, ऐसा होता नहीं है, लेकिन हो गया है। छः में चार बिल्कुल ठीक हैं, इनको हॉस्पिटल से छुट्टी मिल गई है और दो अभी एडमिट हैं सिटी हॉस्पिटल में। नहीं, नगर निगम से इसका कोई रिलेशन नहीं, नगर निगम द्वारा तो इनको ज़मीन दी गई है, चलाएंगे ये खुद, फ्यूल खुद बेचेंगे अपना, ये नगर निगम से कोई रिलेशन नहीं है इसका।
तो वहीं एक बार फिर से जेडीयू विधायक गोपाल मंडल का एक वीडियो वायरल हुआ है। यहाँ आपको बता दें कि नेहा कक्कड़ के गाने पर वो नाचते हुए दिखाई दे रहे हैं और इसमें विधायक ने सफेद कुर्ते पजामे के साथ सर पर पगड़ी बांधी हुई है। उसे साफ लग रहा है कि ये वीडियो गोपाल मंडल के ही किसी करीबी रिश्तेदार के घर शादी समारोह का है।
और खबर नोएडा से है, जहाँ पर अब ट्रैफिक नियम तोड़ना भारी पड़ सकता है। तीसरी आंख रखेगी चौराहों पर नजर और इस दौरान नोएडा के 20 चौराहों पर पहले ही चरण में ट्रायल के तौर पर कैमरे लगवाए गए हैं। इसके जरिए अब ट्रैफिक नियमों पर नजर रखी जा सकेगी। ट्रैफिक सिस्टम को पहले से ही बतैर बेहतर बनाने के लिए ऐसी परियोजनाओं की शुरुआत की जा चुकी है। इसे इंटेलिजेंस ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम के जरिए संचालित किया जाएगा।